पूल को ठीक कर देता हूं, वरना बाशास अलामत नाराज हो जाएंगे कितना प्यारा फूल है अरे चेनू तुम यहाँ अरे भाई कालू, तुम इतने बड़े शाही बागीचे में काम करते हो अच्छा खासा पैसा भी कमा लेते हो पर मैं देखता हूं कि तुम अपना पैसा खर्च बिल्कुल भी नहीं करते हो आखिर इतनी कंजूसी किसलिए भाई इन पैसों को बचा कर तुम करोगे क्या अरे देखो भाई चेनू, तुम यह बिल्कुल नहीं समझोगे अब मेरे आगे पीछे कोई देखभाल करने वाला तो है नहीं इसलिए मैंने सोचा कि अपने बढ़ापे के लिए आज अगर कुछ पैसा इकठा कर लूँ तो वो कल मेरे ही काम आएगा है न अच्छा तो अब ना चलता हूँ, मुझे कुछ और काम भी है ठीक है थे नूँ, फिर मिलते हैं इसके नीचे से मेरी थैली निकलेगी मेरी थैली खाया है, मेरी पैसे खाया है विर्बल जी, मैं लुट गया, बरबाद हो गया मेरी जिंदगी भर की गाड़ी कमाई जो मैंने अपने बुढ़ापे के लिए बचा कर रखी ती उसे कोई चुरा ले गया अब मैं क्या करूं विर्बल जी देखो कालू, चुप हो जाओ रो मत, और मुझे ये बताओ कि तुमने वो पैसे कहां चुपा कर रखे थे मैंने शाही बागीचे में नाश्मती के पेड़ की जड़ में गड़ा खुद कर उसे चुपा रखा था विर्बल जी लेकिन तुम्हें वहां चुपाने की क्या जुरूरत पड़ी विर्बल जी मैं सारा दिन भागीचे की रखवाली करता हूँ तो मने सूचा कि क्यों न भागीचे में पैसे चुपा दिये जाएं ताकि भागीचे के साथ-साथ अपने पैसों की भी देखवाल कर सकूं आप 10 पर क्या कोई और भी उस जगह के बारे में जानता है नहीं वेरबल जी मेरे अलावा और कोई नहीं जानता अच्छा ठीक है मुझे थोड़ा वक्त दो मैं कुछ ना कुछ जरूर करता हूं किसी आदमी को पैसों के बारे में तब ही पता चल सकता है जबकि वो पेड़ की चर में गड़ा खो दे हाँ मैं समझ गया अब मुझे क्या करना है मैं जरूर समझ गया इस रज के सारे वैद्या और हकिमों से पूछता आज करो कि वो अपनी दवाईयों को बनाने में कौन-कौन सी जड़ी बूटियां इस्तमाल करते हैं क्या नाश्पाती के पेड़ का कोई हिस्सा दवाई बनाने में इस्तमाल किया जाता है या नहीं? नाश्पाती का फल देखा जाए तो सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है लिकिन इसके फूल और पत्तियां हमारे किसी काम के नहीं बिरबल जी हाल ही में मैंने जड़ी बुटियों से एक ऐसी दवाई तयार की जिसमें नाश्पाती के पेड़ों की जड़ों का इस्तमाल किया गया है और वो दवा मैंने साहुकार को दी जिसे पिलिया की बिमारी थी है मेरी दवाई से वो साहुकार बिल्कु ठीक हो गया और उस साहुकार का नाम क्या है? सेठ हजारी मल सेठ हजारी मल सेठ हजारी मल को बुलाय जाए तुम्हें जो पीलिया की बिमारी थी वो कैसे ठीक हुई? बीरवल जी, मेरे एक वैत्य ने जड़ी बूटियों से एक ऐसी दवाई तयार करके मुझे दी जिसमें नाशपती के पेड़ की जड़ें भी शामिल थी उस दवाई को खाते ही मेरी बिमारी दूर हो गई और मैं फिर से पहले के तरह सेहत मन्द हो गया और उन जड़ों को लाया कौन था? जी मेरा नौकर लाया था हजारी मल जी, आप जड़ा अपने नौकर को बलाईए क्या तुमने ही इन्हें नाशपती की जड़े लाकर दी थी? जी हाँ बीरवल जी, मैंने ही लाकर दी थी और ये पेड कहाँ पर था? जी, शाही बगीचे में तो क्या तुम अपने साथ सोने के सिक्कों से भरा थैला भी लाये थे? जो तुम्हे पेड के नीचे मिला था? लाओ, वो थैला फॉरन मुझे दे दो लेकिन, लेकिन मैं तो, मैं लाओ, वो थैला फॉरन मुझे दे दो जल्दी से वो सिक्कों से भरा थैला मुझे वापस कर दो ताकि तुम्हारी घुस्ताखी माफ कर दी जाए नहीं तो माफ कीची बीरबल जी, मैं अभी वो थैला लाकर दे देता हूँ मैं तुम्हें माफ कर दूँगा लेकिन तुम्हें मुझसे एक वादा करना होगा कि तुम फिर कभी ऐसा नहीं करोगे मैं वादा करता हूँ कि मैं कभी ऐसा नहीं करूँगा भीरबल जी फिर कभी नहीं करूँगा क्योंकि तुमने अपनी गलती मान दी हैं इसलिए ये पांच सिक्के तुम्हें मैं इनाहम में देता हूँ आओ कालू, ये लो कालू, ये रहा तुम्हारा थैला इन में से पांच सिक्के मैंने तुम्हारी लापरवाही का जुर्माना समझके रख लिये हैं फिर कभी ऐसी बेवकुफी भरा काम मत करना और अपना पैसा अपनी जगह पर कभी मत चुपाना, ठीक है? बहुत बहुत शुक्रिया विर्बल जी, आपने मुझे बरबाद होने से बचा लिया मैं फिर कभी ऐसा नहीं करूँगा मुझे आपने आज बहुत बड़ा सबक सिखाया है आगे से मैं कभी भी ऐसी कंजूसी नहीं करूँगा झाल झाल झाल